हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कसक जी हाँ, आप लोगों के मन में जो हमेशा एक सवाल रहता है कि क्या सर लॉ फ्रेटर्निटी थोड़ी सी ये 3 year LLB वाले बच्चों के साथ गलत तो नहीं करती? क्योंकि अगर एक एनएलयू से आप पढ़ना चाहो तो आपको क्लैट एग्जामिनेशन देकर एक एनएलयू जरूर मिल जाता है, लेकिन अगर एक बच्चा 3 ईयर का एलएलबी करना चाहे तो ऐसा कोई प्रावधान हमको देखने को क्यों नहीं मिलता सर? तो वेट गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसा एग्जामिनेशन जिसके अंतर्गत आप 3 year LLB में इंडिया के बेस्ट एनएलयू से पढ़ सकते हैं। जी हां, यहां पर मैं बात कर रहा हूं सर NLSIU Bangalore. NLSIU Bangalore के द्वारा एक प्रोग्राम चलाया जाता है जिसके अंतर्गत आप वहां जाकर 3 साल का LLB course कर सकते हैं। हाउएवर, इसके लिए आपको एक एग्जामिनेशन देना पड़ेगा और उस एग्जामिनेशन को हम NLSAT के नाम से जानते हैं। और आज ये जो यहां पर वीडियो रहने वाला है ये इसी एग्जामिनेशन के बारे में इन एंड आउट सारी की सारी चीजें जो है वो यहां पर कवर करेगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन पे जरूर क्लिक कर दें, और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आखिर ये जानने के लिए कि हम किस तरीके से इस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आप यहां पर देख सकते हैं ये डायरेक्टली आपका NLSIU Bangalore जो है उसकी वेबसाइट को मैंने यहां पर दर्शा रखा है। अगर आप इसकी वेबसाइट पे जाएंगे और एडमिशंस पे क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको सारे ऑप्शंस जो हैं वो ओपन हो जाते हैं, जहां पर यह बताया जाता है कि किस किस तरीके से आप इंडिया के बेस्ट कॉलेज, जिसको हम NLSIU Bangalore के नाम से जानते हैं, वहां पर जाकर आप अपनी पढ़ाई जो है वो कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सर आगे, ये वो प्रोग्राम है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। जी हाँ, we are basically talking about this 3 year LLB honours program जो कि यहां पर रन किया जा रहा है NLSIU Bangalore के द्वारा। ये जो NLSIU Bangalore के द्वारा यहां पर प्रोग्राम रन किया जा रहा है, इसकी एप्लीकेशंस ऑलरेडी ओपन है और आप अगर चाहें तो इसकी एप्लीकेशंस जो है वो फिल कर सकते हैं अपना एक यहां पर कैंडिडेचर, और अगर आप एग्जामिनेशन में अच्छा परफॉर्म करेंगे देन डेफिनेटली आप अपना 3 ईयर इंडिया के बेस्ट कॉलेज से जरूर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले यहां पर आपको यह तो पता होना चाहिए कि सर एलिजिबिलिटी क्या है। अगर हम चाहते हैं कि हम यहां से पढ़ें तो डेफिनेटली यहां पर एलिजिबिलिटी बहुत ज्यादा हाईफाई मार्क्स की होगी।
तो आपको बता देते गाइस एंड गर्ल्स, ऐसा कुछ भी नहीं है। इनके द्वारा जो एलिजिबिलिटी यहां पर मांगी जा रही है वो केवल और केवल इतनी है कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको कम से कम 45% मार्क्स जो है वो लाने हैं। कितने मार्क्स लाने हैं? 45% मार्क्स। यानी अगर आप 45% मार्क्स लेकर आते हैं तो आप एलिजिबल हो जाएंगे। 45 in what? In your graduation. Why graduation? Because sir ये एलएलबी का एग्जामिनेशन आपका 3 ईयर वाला है जो आप केवल और केवल ग्रेजुएशन के बाद ही दे सकते हैं। ठीक है सर, उनका क्या जो ST, SC, OBC, non creamy layer से बिलोंग करते हैं, क्या उनके लिए कुछ स्पेशल है? जी हाँ बिल्कुल, उन बच्चों के लिए यहां पर 40% ऑफ द टोटल मार्क्स, यानी कि आपको अपने ग्रेजुएशन में कितने नंबर चाहिए? 40%। तो अगर आप 40% मार्क्स लेकर आते हो तो आप यहां पर एसटी, एससी, ओबीसी इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो भी आप यहां अप्लाई कर सकते हैं। सो इन ऑल आप बहुत अच्छे से देख सकते हो कि जब हम बात कर रहे हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तो उतना ज्यादा कुछ यहां पर टफ इस चीज को नहीं रखा गया है, राइट। तो हमने ये जान लिया कि सर एलिजिबिलिटी क्या है। अब बढ़ते हैं आगे और समझते हैं कि आखिर ये एग्जामिनेशन जो है वो किस प्रकार से होने वाला है। इस एग्जामिनेशन की बात करें सर एंड मैम तो ये एग्जामिनेशन दो पार्ट्स में होगा। सबसे पहले आपकी आंखों के सामने पार्ट ए जो है वो देखने को मिल रहा है। पार्ट ए में क्या चीजें होने वाली हैं सर? यहां पर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे। यहां पर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे। ये जो एमसीक्यूज वाला पेपर है, this will be for maximum of 75 marks. 75 हर एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मार्क मिलेगा। हर गलत क्वेश्चन के लिए 0.25 मार्क्स जो हैं वो यहां पर डिडक्ट करे जाएंगे। I hope I am clear with this. अब सवाल ये उठता है कि सर इस पार्ट में आखिर हमसे पूछा क्या जाएगा? अगर एमसीक्यूज हैं तो वो एमसीक्यूज में हमसे क्या चीजें पूछी जाएंगी? तो आपको बता देते हैं सर, एमसीक्यूज में सबसे पहले आपसे कॉम्प्रीहेंशन, इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन की समझ आपसे एक्सपेक्ट करी जाएगी। उसके अलावा करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स की समझ आपकी चेक करी जाएगी। एंड इसके अलावा क्रिटिकल रीजनिंग, जैसा कि CLAT एग्जामिनेशन में आपने देखा होगा। बस इतनी ही चीजें आपको यहां पर पढ़नी है।
आई रिपीट अगेन, क्या-क्या चीजें? Comprehension, current affairs and critical reasoning, ये तीन चीजें जो हैं वो आपको यहां पर पढ़नी होंगी। अगर आप ये कर लेते हैं तो आपका पार्ट नंबर 1 जो है, पार्ट नंबर ए जो है, वो यहां पर आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं पार्ट बी की। पार्ट बी की बात करें तो यहां पर कैसे क्वेश्चंस मिलेंगे आपको? Subjective questions. What do you mean by subjective questions? Sir and ma'am, जब हम सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात करते हैं तो कहने का तात्पर्य बेसिकली ये है कि यहां पर आपके पास choices A B C D form में नहीं होंगी, बट रादर आपको यहां पर खुद से लिखना होगा। आई रिपीट अगेन, आपको जैसे हम कॉलेजेस में अपने एग्जाम देते हैं जहां क्वेश्चन आता है और उसके हमें कुछ आंसर्स लिखने पड़ते हैं अपने हाथों से, वैसा ही ये टेस्ट यहां पर होने वाला है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि सर पार्ट बी में हमसे क्या पूछा जाएगा? तो पार्ट बी में आपसे लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग के सवाल जो है वो पूछे जाएंगे। इन टोटल ये 60 मार्क्स के होंगे। इसमें क्या होगा सर? इसमें आपको प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। स्टूडेंट्स को छोटे-छोटे शॉर्ट आंसर्स जो है वो अपने एज अ रिस्पॉन्स लिखने होंगे, जो कि कंसिस्ट करेंगे 300 टू 350 words. However, prior knowledge of law is not expected, ऐसा यहां पर कहा जा रहा है। बट जैसा कि आपने देखा है, चाहे CLAT एग्जामिनेशन हो, चाहे कोई और Law Entrance Examination हो, अगर आप पहले से लॉ का नॉलेज लेकर जाते हैं तो डेफिनेटली आप एज पर रहोगे, आपके पास एक एज होगी ओवर दोज जो कि नहीं पढ़कर जा रहे हैं। तो ऑब्वियसली हम ये चाहेंगे कि हमें पहले से कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पता हो, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पता हो, लॉ ऑफ टॉर्ट्स के बारे में पता हो, ताकि इन सभी एग्जामिनेशंस के बारे में जैसे ही हम एक समझ बना लेते हैं इन सभी सब्जेक्ट मैटर्स के बारे में, तो एग्जामिनेशन हमारे लिए थोड़ा सा आसान हो जाता है। अब आते हैं जी पार्ट बी का second part, that is B. इसमें क्या चीज की आवश्यकता पड़ती है? इसमें आपको बेसिकली 15 मार्क्स का ये होगा, जहां पर candidates will be required to write an essay. एक एसे जो है वो आपसे लिखवाया जाएगा। ये जो एसे आपसे लिखवाया जाएगा इसमें आपको 500 वर्ड से ज्यादा जो है वो नहीं लिखना है। यहां पे वो क्या टेस्ट करना चाहते हैं सर? वो आपका नॉलेज टेस्ट करना चाहते हैं उस इशू पे, आपकी एबिलिटी टेस्ट करना चाहते हैं कि आप रिटन आर्ग्यूमेंट किस प्रकार से दे सकते हो, और आपकी एबिलिटी एक वेल स्ट्रक्चर्ड ऐसे लिखने की। अगर आप इतना कर लेते हो पार्ट ए और part B combined, then I am pretty much sure आप इजीली इस एग्जामिनेशन को निकालकर उस NLSIU Bangalore कॉलेज में जाके अपना 3 year LLB कर सकते हैं।
टोटल कितने बच्चे लिए जाएंगे? सर टोटल जो है 120 बच्चे यहां पर लिए जाने हैं। 120 स्टूडेंट्स जो हैं वो यहां पर लिए जाने वाले हैं। तो आप ये समझ के रखिए कि आपको 120 सीट देखकर डरना नहीं है कि ये कम है या ज्यादा है। आपको सिर्फ इतना, इतना सोचना है, आपको एक सीट चाहिए। आप एक से ज्यादा सीट पे थोड़ी बैठोगे, आप तो एक ही सीट पे बैठोगे। बस उतना सोच लो कि मुझे एक सीट जो है वो यहां से निकालनी है। ठीक है, I hope I am clear with this. किसी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। सर इंपॉर्टेंट डेट्स में सबसे पहले आपको बता देते हैं ये एग्जामिनेशन होने वाला है 17 मार्च 2024 को। आई रिपीट अगेन, ये एग्जामिनेशन कब होगा? 17 मार्च 2024 को। ये एग्जामिनेशन 10 बजे से लेके 12:30 बजे तक चलेगा। ये एग्जामिनेशन इंडिया की अलग-अलग सिटीज में आपको जो है सेंटर्स अलॉट किए जाएंगे। एप्लीकेशन फॉर्म आप वेबसाइट पे जाके जल्द से जल्द, अ, जो है वो फिलअप कर सकते हैं। एप्लीकेशन खुल चुकी है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर से और ये खुली रहेगी फरवरी ट्वेंटी फोर्थ तक। 24 फरवरी तक आपके पास मौका है जब तक आप अपनी इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करवा सकते हैं। ठीक है, अब सवाल ये उठता है सर फी कितनी है? Sir application fee is 2500 rupees for the, uh, normal यानी कि अनरिजर्व्ड स्टूडेंट्स, एंड जो बच्चे S T, S C, O B C इन सभी कैटेगरीज को यानी कि रिजर्व्ड कैटेगरीज में बिलोंग करते हैं उनको यहां पर 2000 रुपए जो है वो देने पड़ेंगे। जी हां, अब आप देख सकते हो फी थोड़ी सी ज्यादा है, I know, but you need to understand that they even want to filter out those the serious candidates. उनको ये चाहिए कि उनको भी ज्यादा यहां पर मेहनत ना करनी पड़े एवैल्यूएशन करने में, जो सीरियस कैंडिडेट्स हैं केवल वही आए, ताकि फिर हम उनमें से बेस्ट को चूज कर सकें और उनको आगे ले जा सकें और इस कोर्स में एनरोल करने में मदद करें। ठीक है, तो ये है यहां पर कुछ डेट्स जो कि आप देख सकते हो। फिर फाइनल एडमिशन लिस्ट जो है ये कब आएगी? ये आएगी मई 2024 में, और आपका सेशन कब से शुरू हो जाएगा? फर्स्ट ऑफ जुलाई से आपका सेशन जो है वो यहां पर शुरू हो जाएगा। I believe ये चीज अब आपको समझ में आ गई होगी। जी, इसी के साथ साथ अब मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि वो बच्चे जो हमारे साथ जुड़कर क्लैट एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप में से कुछ हैं तो आप यहां देख सकते हैं कि अनअकैडमी के साथ जुड़ के कई बच्चों ने अपना और अपने माता-पिता का नाम रोशन किया है, साथ ही साथ हमारा भी। इसी प्रकार से आप भी कर सकते हो और अभी आपके पास अपॉर्चुनिटी है दैट कल और परसों थर्टींथ एंड फोर्टीन्थ 4 पीएम को अनअकैडमी लॉ एडमिशन टेस्ट यानी कि यूलेट जो है वो कंडक्ट कराया जा रहा है। As per the ULET, as पर दी Unacademy law admission test, आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिए। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप अपने आप को यहां पे रजिस्टर कर सकते हैं। आप रजिस्टर करिए, जो आपका एग्जामिनेशन है उसको अटेम्प्ट करिए। अगर आप टॉप 10 में आते हो तो आपको 2500 रुपीज का वाउचर जो है वो अमेजॉन का दिया जाएगा, जिसको आप बुक्स वगैरह वगैरह खरीदने के लिए उपयोग में ला सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप अनअकैडमी के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आपको 90% तक की स्कॉलरशिप अनअकैडमी के द्वारा दी जाएगी। ठीक है, तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसका फायदा आप उठा सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आप 5 ईयर एलएलबी की तैयारी कर रहे हो, बी ए एल एल बी या बी बी ए एल एल बी, तो आप देख सकते हो कि स्पार्टन्स बैच जो है ये जनवरी 18 से शुरू हो रहा है। इसमें आपको इंडिया के टॉप फैकल्टीज यहां पर पढ़ा रहे हैं। आपको करना कुछ नहीं है, अनअकैडमी के पोर्टल पर जाइए और स्पार्टन्स बैच को देखकर आप परचेस कर सकते हैं। इसको परचेस करने के टाइम आप एक कोड का यूज करिएगा, दैट इज बार फाइव। जैसे ही आप बार फाइव कोड का यूज करेंगे, you will get to see the maximum discount. साथ ही साथ माइस्ट्रो बैच ये स्पेसिफिकली रखा गया है for M H C E T U G and, uh, C U E T U G। कहने का मतलब कि ये 5 ईयर एलएलबी के लिए, जिसका कंबाइंड प्राइस इतना रखा गया है। आप अगर चाहें तो इस प्राइस को और ज्यादा कम कर सकते हैं by using the code bar five. ठीक है, इसी के साथ अब आप सभी से लेना चाहेंगे विदा। Thank you so very much for coming in and listening to me, and trust me, अगर आप 3 ईयर एलएलबी की तैयारी कर रहे हो, एनएल सेट एग्जामिनेशन जो है ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप इस चीज को, अ, जो है, अ, देना चाहें तो मैं कहूंगा कि प्लीज अटेम्प्ट करिए, because there are quite few possibilities कि आप इस एग्जामिनेशन को बहुत अच्छे नंबरों से निकाल सकते हैं। With this, I am signing off. Thank you so very much for your valuable time. My name is Aditya Rai. Jai Hind, Jai Bharat.